मुझे मेरी बीटी चाहिए बस पूरा विडियो फारुक कबिर के डारेक्षन में बनी खुदा हफिस चेप्टर टू जिस फिल्म में हमें देखने को मिल रहे है विद्युच जमोवाल और उनके साथ में है सिवा लिखा ओबेरावई बताना चाहूंगो दोस्तो इस फिल्म का फर्स्ट पार्ट खुदा हफिस चेप्टर टू ने अपने पहले दिन बोक्स ओफिस पर एक तरह से ठीक ठाक ओपनिंग ले ली है जिया दोस्तों अगर बात करें इस फिल्म के बोक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में तो सबसे पहले जान लेते हैं इस फिल्म का बजट और स्क्रेंड काउंट तो दोस्तों आपको बता दे कि खुदा हफिस चेप्टर टू के प्रोड्यूसर खुद विद्युच जमुआल है जिसके चलते उन्होंने इस फिल्म में काम करने के लिए कोई फीस नहीं लिए जिसी की वज़े से दोस्तों खुदा हफिस चेप्टर टू का टोटल बजट है सिर्फ 20 करोड रुपे जिसमें से 15 करोड रुपे इस फिल्म का कोश्टो प्रोडक्शन है यानि कि फिल्म बनाने का खर्चा वही 5 करोड रुपे इस फिल्म के प्रोमोशन पे खर्च किये गए थे लेकिन बात करें कि फिल्म को कितने स्क्रेन पे रिलिज किया है तो दोस्तो आपको बता देगी खुदा हाफिस चेप्टर 2 को वर्ल्ड वाइड लगभग 1500 स्क्रेन पर रिलिज किया गया है क्योंकि दोस्तो इस फिल्म के रिलिज होने के एक दिन पहले ही थोर लव एंड थंडर रिलिज हुई जिसके चलते खुदा हाफिस चेप्टर 2 को काफी कम स्क्रेन मिली है तो दोस्तो अगर बात करें कि फिल्म को पहले दिन कैसी उक्किपिंसी मिली तो फिल्म के जो morning source की occupancy है वो कही ना कही decent है साथ साथ इस फिल्म के afternoon और night वाले source की जो booking है वो भी ठीक ठाक है तो जो रिपोर्ट आभी तक है यह उसके मताबिक खुदा हफिस chapter 2 अपने first day इंडिया net collection कर रही है लगभग 1.90.000.000 रुपे वही फिल्म का first day इंडिया gross collection हो रहा है दो करोड 28.000.000 रुपे का बताना चाहूंगो दोस्तो यह फिल्म अपने पहले दिन और सिज मार्केट यानि कि विदेसों से लगभग 20.000.000 रुपे की कमाई कर रही है यानि कि दोस्तो खुदा हफिस chapter 2 का जो first day worldwide gross collection है वो हो रहा है लगभग 2.50.000.000 रुपे का अब आपको बता दे दोस्तो फिल्म पहले दिन भले ही 2.50.000.000 रुपे कमा रही है लेकिन इस फिल्म को रिलेच करने के पहले ही इसके producer 10.000.000 का फाइदा कमा चुके थे क्योंकि दोस्तो इस फिल्म के digital rights, satellite rights, music rights और theatrical rights यानि कि जितने भी rights से वो Z company वालों ने 30 करोड में पहले ही खरीद लिये थे यानि कि फिल्म के जो producer है विद्युच जमवाल वो इस फिल्म को रिलीच करने से पहले ही 10 करोड के फाइदे में भी आ चुके थे तो दोस्तो फिल्म ने ओबनिंग भी ठीक ठाक ली है तो आप देखते हैं कि इस फिल्म का lifetime collection आखिर कहा तक जाता है वैसे आपको क्या लगता है खुदा हफिस चेप्टर 2 का final box office collection कितना होगा कमेंट करके जरूर बताए और टेली खुदा हफिस चेप्टर 2 के box office collection वीडियोज देखने के लिए आपके अपने इस चेनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले